पाकिस्तान के अमरीका में साबिक सफीर हुसेन हकानी और डॉक्टर तकी मुहम्मद ने किया जिसमें पाकिस्तान के मारूफ पार्लिमेंटेलियन्स, अफ्रा सयाब खटक और फरानाज इस्वहानी, साबिक सफीर कामरान शफी, मारूफ सहाफी मारवी सर्मत, कुल बुखारी, रह्मान बुनीरी, ताहिर गोरा, राशिद नहमान, शुएब आदल और ताहा सदीकी के इला इस माका पर कानूनी अमूर के माहिर मुहम्मद जुबहर ने अपनी राए का इजार करते हुए का, रियास्त की कसीरुल कौमी हैसियत, वफाकी अकाईयों को इक्तारात की तफ्वीज, और इत्तफाके राए से चलने वारी जमूरियत पर काइम रियास्त ही, अक्वाम के दर आजाद का देर पाहल पेश कर सकती है, अमन काइन कर सकती है और भाईचारे का महौल पैदा कर सकती है That the Pakistani society is composed of multicultural, multinational and multi-linguistic groups coming together, parenthesis may, within the meaning of 1940 resolution, to forge a social contact of the willing and equal partners for the purpose of constituting a decentralized federal polity that recognizes, accommodates and celebrates their historical and cultural identities. World Sindhi Congress की नुमाइंदा, Dr. Rubina Sheik का कहना था, हम ये मुतालबा करते हैं कि मुल्क में CPAC और द्यामीर भाईशाद डैम जैसे mega projects पर काम उस वक्त तक न किया जाए, जब तक उससे मुतासर होने वाले इलाकों की अक्वाम की मर्जी इन में शामिल न हो शytes किया बाकिसान मेंकिता अ कराचिथ चोप्सदी जारते हो canım जाएंदाध लाएब न, त्यामार को खिजए छल्फचिंस, जद्शम्स्य अिर्सेत्र десятा मौवटत प्हर्या टों थास्टचिंद की अधना मस्याई लेश्स एल्फमट मार्य इन च liebeट date, प्वाम में. अब्सक्राइब निचान चेम इसक्राईज में अड़ी इसे निच्साइब निच्छाइब भी आट कर दो एक्टरोग आट तो बन्हान ही उज़ाब हुआ है इस पिज एकोर थास, शारी सर्फथ गुरी गुरी मसेश औरवाईस llाम कार्व 추천 потом किसी ल Track 255 में पुरेथ और भानलिफ्ब्स किरावश काम सब्सुंस कार्वा कोर्च दिंप अलाsk भर्ली में Mystery हद्वर को कर्वucken घ्रिप्सकाव कोlastर रवन्या ह werdे लुवर्म प्यार्ट रोर्ट झाल और यहलोगों ऑ्रोटूष नुद्स करेंगी लिए्व मेंड़ी कि तो बार्टि अड़ ऀ्लिपको फिर वे इंड पीस्ट शुग्सीजरा मुझाँ टॉड़ी नुग इंदोग को एंगी निचेशन धुट पार बार्टिबार्स्ट एप्रड़ार्स कर दो दूच सबफोचाइ चर्पाइज सिर्फ बीजकि वार इंड एावन ए प्रफ निजू कि इप दूए लेस्ठी एंजुमू इंडी एंडीस इंड परों इंड संडें, इंड ले नविंड़ी ऍनुन है इंड लेखर सेजूब मैंटा इंड कर एंड, यूंड़ इंड कि फ्रेस्पनाता थर प्रेस्तमति स convergence對 आपके तेस्टमेंग ह richness हो जिए कि अप्रोह एप्रिष्द्ट्री लोह कि आप이스, एक बिर्दिय चीज़, स्थिधर ए nuclear- प्रेस्ट्जू कि अजाबाजैना थास doctrine that a host इस मौका पर मारूफ दानिश्वर राषद रहमान का कहना था I think this is a moment to reflect on what is happening this has now become the preferred method by the powers that be to silence dissent critical voices and those who challenge the dominance of this military we must struggle against it of course but let us be clear the forces that are consistent in this struggle and the forces that are inconsistent and sell it out for petty vested interest make the distinction I don't say that you ignore them but I say lower your expectations from them this sellout by the mainstream parties is the biggest illustration I don't even have to argue it anymore अमरीका में जलावतनी पर मजबूर PTM की रहनुमा गुलाले इसमाईल ने इन इलफास में अपने मुतालबात हकूमत पाकिस्तान के सामने रखे पास्तून पास्तून थाफस मुवम्न आन nothatic movement which demands formation of a truth and reconciliation commission to investigate war crimes committed against पास्तून such as extrajudicial killings and enforced disappearances during the past 18 years South endorses the demand of पास्तून थाफस मुवम्न to bring an end to extrajudicial killing and enforce disappearances प्रज़ाज बिम्स प्राइम प्रेश प्राइम स्टैंटी कर्से प्राइम को फृष अ कार्तिक्स एच्टीट इन एंद रुपती तर्मकिता हैं, यह एंधा मोज़ बित अवस्टेश्टनी प्रेख लोग नचा संदित्रव च्राइम characterized कि फिद्शे प्रॉज़ याजिए अफरे से आप खटक का कहना था कि आईन की हुक्मरानी का मतलब ये है कि रियासत और इसके किसी अदारे के अख्तियारात लामेहदूद नहीं होते बलकि आईन में दर्ट शहरियों के बुन्यादी हकूप रियासती अख्तियारात पर कदगिनें लागू करते हैं मुल्क में आईन की हुक्मरानी के क्याम के इलावा हमारे पास और कोई चारा नहीं है मुल्ड पासले ल voz अध्तियारा अभादी कूट फरहनास स्वहानी ने अपने तक्रीर में इंडियन कश्मीर के हवाले से कहा कि इंडिया इंसानी हकूग की पासदारी करें Dr. Thakki, in my very short, grief and media-friendly, hopefully, Saath-Kashmir Declaration. The fourth Saath Forum expresses grave concern over the undermining of democracy and the gross abuse of human rights in the region. We resolve to condemn the unconstitutional actions of the BJP government in abrogating the Article 370 of the Indian Constitution. We denounce the trampling of civil liberties in Kashmir, arrests of the people's representatives and common citizens, while effectively cutting Kashmir and Kashmiris off from the world through suspension of electronic and telephonic communications. We urge the BJP government to uphold the letter and spirit of the Indian Constitution and restore fundamental rights, civil liberties and resolve the issue in line with the aspirations of the people. We call upon the international community, human rights and advocacy groups to join in this urgent effort. Thank you. India के हवाले से, Hussain Haqqani का भी कहना था, कि भारत का जुमूरी मॉडल एर्दगेर्ट के मुलकों के लिए काबले तकलीत नहीं रहा. Those in Pakistan who actually used to look to the countries in the region and say, well, India is the world's largest democracy. Maybe we can learn something from them. How do we structure our civil and military relations? How do we provide secular features in our constitution? Let's look at their case law. Let us look at their organizational structures. They are all worried right now because of the developments that are taking place in India. Jammu and Kashmir which has brought India and Pakistan to the brink of war. There too there is a totally different environment when you have a long-standing internet ban, when you actually detain mainstream political leaders for months on end. That does not speak well of the potential for democracy. So, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, Nepal where Democrats in the past used to say, we are in the neighborhood of the world's largest democracy so we should also become democracies. Democrats in those countries now are holding back that comment. And we want independent Balochistan. So, we want South to declare this resolution for freedom of Balochistan. And we demand for the same degree of Baloch missing persons in Balochistan. We also demand a freedom of press and expression that needs to be restored in Balochistan. As you all know, the media is completely blacked out in Balochistan. We demand a fair investigation supervised by a fair international body and DNA test of all such dead bodies that are buried without establishing their identities. We demand a complete and immediate removal of the 700 Pakistani paramilitary F.C. personnel from the University of Balochistan Quetta campus ground. So, we are native. We are native, we are native, the Ria- insertsen, the Keraap and the Keraap के साथ हम चाहते हैं कि पंजाब की तक्सीम हो पंजाब इतना ताक्टवर है इतना बड़ा है वो दूसरे कोमियों के तरह पंजाब की वज़ इसी वज़े से बंगाली से लेकर आज सिंदी तक जो है वो पंजाब को और पंजाबी को मरद अरज़ाम इसले ठहराता है कि पंजाब बहुत ताकत वा है सो हम मैं समगते है कि सराइगी सूबे की तक्सीम के साथ जहां सराइकियों वो सके राइट मेले गे वहाँ पंजाब की ताकत कम होगी पंजाब की ताकत कम होगी समझेशने कम जोर होगी the territory of Gilgitpaldistan is part of the former Prisky state of Jammuun-Kashmir and remains in Pakistan's occupation. Pakistan has governed the territory with an ad hoc non-constitutional setup for over seven decades. साथ और किस्ता साथ घंट नजएसाद बेलन जंट संस पकिस्तान आजए से ऑट इन्यट इन अबस्टाइस बड़ बेच्ट इस अवाल इंग सने टूबरी टर सेट इंट इंट एफ के विंट dotर थाम कर रूजए नजए जए बेलन आज नगारे है जएब बूफन इन इस औरा basic rights to the locals without changing the constitutional or political status of the territory so it's been established that it is not a part of Pakistan conference ke akhir mein conference ke rooh-e-rwaan Hussain Haqqani ne conference ke hawale se apne nukta-i-nazor ko wazhe kiya why are we predominantly first of all why are we meeting in Washington I have had to say this each time and most of you know it but I want to say just for the record because there are journalists they will be reporting the reason we are forced to meet outside is because we are not allowed to meet at home because everybody who's organizing at home is limited some people are allowed to get together but their stories or what they say is not published it's not broadcast it's not telling us and there are others who can't even meet and some of us are living in it that nobody lives in exile because they want it everybody wants to go home as the poet of the harris says tamam khanah badoshow mein mush tarakhe ye baat sab apne apne ghano ko palakke dekhe so when you see that there is no room for your perspective your point of view your ability to have a different opinion your ability to actually voice a different opinion then it is better to protect yourselves safe is stay physically safe and create the environment in which you can join together and create some leverage in changing things back home that is what sart has been trying to do from now on south will actually work more or less like a central clearinghouse of the various organizations movements and individuals who offer an alternative voice for pakistan people here range from the center right to the the left but what we have in common is our desire for a democratic pakistan for a secular pakistan for a federal pakistan and a pakistan in which the rights of all nationalities all ethnicities and all religious groups living within the country are protected and very frankly in all this is the truly patriotic demand for pakistan there is no other way for pakistan to be to be united to be functional to be economically viable to be prosperous and to be respected around the world it is sad it is said that soon after the uh that the iranian general was hit by a u.s drone strike there were people who started saying you know what if generals who control uh groups that engage in terrorism can be hit uh in a for while visiting another country there is another country whose generals should be hit like that and they named our country we are not happy that that is the way it is mentioned but when people say we are giving pakistan a bad name by pointing out the lack of democracy and the the lack of human rights and the lack of social justice and the lack of egalitarianism in our country they should think about is this giving pakistan a good name when the prime minister of pakistan tweets a video of somebody being beaten up in bangladesh and blames it on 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 india and everybody says how absurd is that really the making pakistan uh improving pakistan's in it i think it is time to actually be very clear that image is not the problem the reality is the problem when the reality of pakistan changes when our process when our population does not feel that one group or another is being targeted in this case it is the problem of the country we are the problem of the country we are now just trying to make it all the time to make it all the time to make it all the time to make it all हो ओख नो डिसुपेर हो जाते हैं इसे भी करने नम जहां है दोगता है हो判स्टान अक सिविलाइ सिविलाई सिफ थि कहा है दिकल क्रोल ऑगे में ठीन आपकिस्तानलुए है कि पुकिया है हम लिए घर भी आपकिस्तानलुए और के जरी जैतनलुए है वे सी जरी टो दो आप में कन दो किरूपू दूआ, बजा को तो है, प्रेश नीजिए पिर नहीं जारीद है कि भी प्रिकेंनलुए। My name is Rasul Muhammad, I am the President of Pashtun Council of America. We've been invited to the South Conference 2020. Our representation in this conference as a Pashtun ethnic minority is viewed as a good step from the members here. We're very appreciative of that and we're glad to be heard as another ethnic voice in the bigger Pakistani community. And we thank Ambassador Hussain Haqqani and Dr. Taki for inviting us to this conference. The South Conference has been a great deliberation and I'm representing the Pashtun Global Despera and the Pashtun Council of Canada and the Pashtun Council of America also requested me that I will give them all of them. So, in these efforts, basically, there are all the things that are in Pakistan, which are in the same way, the public and the descendants, which we are talking about in some way. किसे हम लिक पड़ में ले आएं और उसको एक रिजलूशन का हिस्सा बनाएं तो मुझे बड़ी उमीद है क्योंके सांथ कांफरेंस के अंदर जो लोग हैं जो इदारा है वे बड़ा इंफ्लूवेंशल इदारा है आलमी दोर बगी और मुल्क के अंदर भी तो हमें बहुत अमीद है के जो नरिटिब्स चल रहे हैं जो डिस्कॉर्स चल रही है वहां पर अपर ज्वेंशल चल रहा है तो उसका एक बड़ा कांटर खुबसूरत एक तजिया है जो यहां पे किया गिया और उन मूव्मेंट्स को और उन डिसेंडन्स को एक टाकत मिलेगी साथ कांफरंस के इंटर जलूशन के सूरत में जो के आने वाले हैं इस आफरी सेशन में मैं भी अपने और दोस्तों के साथ यहां पर जो साथ फोरम की वीटिंग है इसमें शरीक हुआ हूँ मेरे खाल में यह बड़ी एहम मीटिंग है क्योंकि पाकिस्तान में जबहुरियत की बहाली के लिए मुश्तरे के कोशिशों की जबहुरियत है और पाकिस्तान एक विफाकी जबहुरी मुल्क के तोर पर ही तरकी कर सकता है इसके लिए क्योंकि कोशिश की जबहुरियत की जबह इसलिए ज़रूरी है कि पाकिस्तान में आईडी की निजाम की बाहली के लिए सब जबहूरी रोग मिलकर कोशिशें करें और साथ मेरी जबहुरी खासु को आपस में मिलाने के लिए जौडने के लिए बहुत मस्बत रह करदार अदा कर रही है पहले तो बहुत शुक्रिया कि आप आए कांफरेंश में पार्टिसिपेट भी किया और उसके अंदर अपनी इंपुर्ट भी दी और कावर भी किया इसको तो साल हाए गुजशता की तरह इस साल भी हमारी कोशेश ही रही कि एक ब्रॉडर नेटवर्किंग प्लाटफॉर्म ज पाकस्तान के अंदर और फड़ॉसी मुल्कों में भी आसी फूर्ट पैदा हो गई है कि जिसके उपर तबसरा करना लाजिम है और उसके लिए हवाज उठाना और उसके लिए अवेरनेस पैदा करना जो है तो उसके लिए हम कोशा है और हम दाय है मामलेग को आगे बढ़ान झाल झाल